गूरा ग्राम पंचाद में आज जिला पंचादु पाध्धक्ष दिगविजें सिंग गौर ने किया माहिंगलाज क्रिकेट टूनमेंट का उद्खाटन जहां पहला मुकाबला पलेरा और गरॉली के मन दिखेला गया खबर लिखे जाने तक पलेरा ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित वारा ओरों में 9 विकट खोका 83 रनों का लक्ष गरॉली को जीत के लिए दिया था आयोजन समिती ने बता कि विजेता टीम को 11,000 रुपए का परस्कार और उपविजेता टीम को 51,000 का नगत परस्कार प्रदान किया जाएगा साथी साथ उन्होंने बता कि समापन करता के रूप में जनपत पंचाद पलेरा के अध्याक्ष मंजू रवींदरिस सिंग गौर होंगी उदघाटन मुकाबले के मुगी अधिती दिगविजे सिंग गौर ने अपने उदगोधन में कहा कि कि ग्रामेड इस्तर पर टूनामेंट के आयोजनों से ग्रामेड यूव में एक नई उमंग, जोश और जुनून का जैस्वा उतपन होता है जो हमारे चोटे चोटे गाउं से निकल कर एक नई प्रतिभा के रूप में उभर कर सामनी आते हैं, जो गाउं से निकल कर संपून देश में अपना और अपने शेत्र का नाम रोशन करते हैं, ऐसी प्रतिभाएं ऐसे ही आयोजनों से सामनी आती हैं, ऐसे आयोजन जरूरत होगी मैं आप लोगों के साथी खड़ा रहूंगा मैं आप लोगों की सेवा के लिए हमेशा तत्पर रहूंगा इस आयोजन के लिए आयोजन कमेटी के सदसे दिगविजा सिंग से सो दिया अजय प्रताप सिंग सौरब सिंग सोनू राजा को साधुआद किया अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चनल पिलिस बीरोक्रेट्स न्यूस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999